Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज बहुत टाइम के बाद आप लोग के लिए एक मेकअप लुक लेकर के आए हैं। तो गुड़ी gudi padwa जो maharashtrian festival है वो आने वाला है, तो उसी का ये मेकअप लुक है। तो सबसे पहले यूज़ कर रहे हैं प्राइमर, जो कि है लैक्मे का ब्लर परफेक्ट प्राइमर, और इसे अपने पूरे फेस पे, आईलिड एरिया पे, अंडर आई पे, चीक्स पे एंड इवन नेक एरिया पे लगा करके ब्लेंड कर लेंगे हाथों से ही। और ये प्राइमर इतना सॉफ्ट है, बहुत ईजिली ब्लेंड हो जाता है और हल्का पिंक टिंट के साथ है, तो हल्का सा पिंक टिंट भी देता है आपको। देखिएगा बिल्कुल ही डिज़ोल्व हो जाएगा स्किन में। प्राइमर लगाने के बाद बारी आती है आईब्रो फिल करने की। तो आईब्रो फिल करने के लिए आई शेडो पैलेट है मेकअप रेवोल्यूशन का, उसका डार्क ब्राउन और ब्लैक शेड यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने वीडियो को फास्ट कर दिया क्योंकि मतलब एक ही प्रोसेस को ज़्यादा देखा गया क्या मोनोटोनस करना। तो सबसे पहले आईब्राउ में जहाँ हेयर कम है आपके, मेरे जो मिडिल पोर्शन है वहाँ थोड़ा कम हेयर है, तो वहाँ से स्टार्ट करेंगे। और जो प्रोडक्ट बचा हुआ है ब्रश में उससे लेकर के ही फ्रंट सेक्शन में जाएंगे आईब्राउ के, तभी नेचुरल लुक आएगा। और मुझे आईब्राउज नेचुरल ही पसंद है। और आईब्राउ फिल करने <laughs> के बाद लाइट चली गई थी और यहाँ पे हम ये रिंग लाइट ऑन करके देख रहे हैं कि रिंग लाइट से कैसा लाइट आता है। रिंग लाइट जिस सेक्शन प्लग से लगा था वहाँ इन्वर्टर का लाइट काम करता है, अदरवाइज़ जो मेरी बॉक्स लाइट्स लगी हुई थी वहाँ इन्वर्टर का लाइट काम नहीं करता। तो फिर हमने ऑफ़ कर दिया था रिंग लाइट को। और अभी यूज़ करेंगे फाउंडेशन, और ये लैक्मे का ही प्राइमर है। फाउंडेशन का शेड है W one twenty nine to five primer plus matte foundation. और इस लिक्विड हाइलाइटर का शेड है वनीला। इस लिक्विड हाइलाइटर का पूरा रिव्यू आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा, उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, तो आप देख लीजिएगा जाके। और फाउंडेशन ब्लेंड करने से पहले हमेशा हम एक मेकअप सेटिंग स्प्रे अपने फाउंडेशन के ऊपर स्प्रे कर लेते हैं, ब्लेंडिंग भी इजी हो जाती है और सेटिंग भी हो जाती है। तो ये वाला makeup setting spray Faces Canada का है। तो फाउंडेशन ब्लेंड होने के बाद आप देख सकते हैं हल्का सा डूई लुक आया है मेरे फेस पर। यही लुक फेस्टिव में लोग एक्चुअल करते हैं। मुझे तो मैट बेस पसंद है, बट चलो ये भी चलेगा। और अभी कंसीलर लगाएंगे जो कि है Lakme nine to five primer plus matte concealer. उसमें मेरा शेड है ज़ीरो वन और मुझे ज़्यादा ऐसे डार्क सर्कल नहीं है, तो बस थोड़ा सा under eye under eye area के कॉर्नर पे और आईलिड एरिया पे लगा लेंगे और एक फ़्लैट कंसीलर ब्रश से दोनों तरफ ही ब्लेंड कर लेंगे। मुझे स्पॉन्ज से ब्लेंडिंग समझ नहीं आती, पसंद नहीं आता है। ब्रश से जल्दी हो जाता है स्पॉन्ज के मुकाबले। मैंने यूज़ करने की कोशिश किया बट कुछ खास वैसा असर दिखा नहीं स्पॉन्ज का। तो बस इसे ऐसे फ्लैट ब्रश से ना आईब्राउज के कॉर्नर पे भी ब्लेंड करना, उसे एक प्रिसाइज शेप देना इजी रहता है। That's why I like brush more than sponges. And ये मैं बताऊँ ये ब्रश कितना पुराना है। स्कूल के टाइम में I use to learn Kathak. उस टाइम पे जिन्होंने भी क्लासिकल डांस सीखा है उन्हें पता है जब प्रैक्टिकल एग्ज़ाम्स का टाइम होता है या कोई इवेंट होता है आपके डांस क्लास में तो आपको प्रॉपर रेडी होके जाना पड़ता है। तो उस टाइम का ये ब्रश है, लोकल शॉप से लिया था बट काफ़ी अच्छा काम करता है और अभी तक चल रहा है। और अभी यूज़ करेंगे कॉम्पैक्ट जो कि है मेबेलिन का Fit Me compact in the shade two twenty. और इसे से ही हम अपने अंडर आई एरिया को, लिड एरिया को और पूरे फेस को सेट कर लेंगे। मैंने थोड़ा ज़्यादा लगाया है अपने अंडर आई पे ताकि मेरा कंसीलर क्रीज ना करे, अच्छे से सेट हो जाए। उसे बाद में डस्ट ऑफ कर लेंगे। तो यहाँ पे अपना बेस मेकअप कंप्लीट करने के बाद आते हैं आई मेकअप की तरफ। और ये भी है मेकअप रेवोल्यूशन का पैलेट। और यहाँ से मैंने ये थोड़ा पर्पलिश पिंक और ये मॉव सा शेड है, इसमें ब्राउन सा दिख रहा है कैमरे पे, बट ये दोनों शेड को मिक्स करके आउटर कॉर्नर पे हम लोग ब्लेंड करते हुए यूज़ करेंगे, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। ब्लेंडिंग मोशन के साथ ही इसे प्लेस करेंगे। प्लेस सिर्फ प्लेस नहीं करना है, ब्लेंड करते हुए ही यूज़ करना है इस शेडो को। और आई शेडो पैलेट का नाम मिट चुका है तो मुझे पता नहीं, बट ईज़िली आपको नायका पे मिल जाएगा। मैंने इसे कॉम्बो में काफ़ी टाइम हो गया लिया था। इस आई शेडो पैलेट को लेने के बाद मुझे लगा नहीं कि ज़रूरत है और किसी शेड को लेने की, दूसरे आई शेडो पैलेट को लेने की, क्योंकि इसमें न्यूट्रल के साथ साथ bright shades, pink shades, mauve shades, glittery shades, सारे ही शेड्स है, फॉइल आई शेडो भी है। तो I really like this eye shadow palette, जो जिससे मैंने आईब्राउज फिल किए थे और एक ही जिससे मैं आई शेडो यूज़ कर रही हूँ, दोनों ही मुझे कॉम्बो में मिला हुआ था। एंड आपको नायका पे अलग अलग और कॉम्बो में अवेलेबल हो जाएगा एंड काफ़ी अच्छे डिस्काउंट के साथ अवेलेबल होता है। तो अगर आपको चाहिए तो you can check Nykaa.
तो यहाँ पे मेरे आउटर कॉर्नर आइज़ की ब्लेंडिंग पूरी हो चुकी है आई शेडो की और लुक कुछ ऐसा आ रहा है। उसके बाद जिस आई शेडो पैलेट से मैंने आईब्राउज फिल किए उसी आई शेडो पैलेट को मैं दोबारा से ले रही हूँ। और यहाँ पे ये जो आपको पीछे पिंक शेड है और ये गोल्डन ग्लिटरी शेड है, इन दोनों को हम अपने आईलिड एरिया के लिए यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे ऑब्वियसली मैंने पहले भी दिखाया हुआ है अपने वीडियोस में, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। पहले तो सेटिंग स्प्रे ले लेंगे, थोड़ा सा अपने ब्रश को गीला कर लेंगे सेटिंग स्प्रे से, और उस गीले ब्रश के ऊपर हम अपना फॉयल आई शेडो लगाएंगे ताकि उसकी जो कंसिस्टेंसी है या उसका जो कलर पे ऑफ है बेसिकली वो ज़्यादा अच्छे से आ जाए। और फ्लैट एंड पतला ब्रश लीजिएगा इस प्रोसेस को करने के लिए ताकि आपका eye shadow precisely lid area पे लग सके। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा कट क्रीज सा लुक देते हुए इस आई शेडो को लगाने की कोशिश की है। आप देख सकते हैं मेरे हुडेड आइज़ है तो क्रीज लाइन तो भाई मेरी है ही नहीं बिल्कुल भी। तो इसी से अब करते हैं हम लोग कुछ जुगाड़ हुडेड आइज़ वाले। और जो मैंने गोल्डन ग्लिटरी शेड आपको दिखाया था वो सेम शेड इसे पतले से ब्रश से रफली अपने लिड एरिया पे अप्लाई कर देंगे। इसके साथ ही आई शेडो का लुक कंप्लीट होता है। और अभी लगाएंगे मेरा फेवरेट पार्ट यानी कि काजल। तो यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं प्लम का काजल और थोड़ा मोटा करके ही लगाएंगे क्योंकि मुझे मोटा काजल लगाना बहुत ज़्यादा पसंद है, पतला उतना पसंद नहीं है। पतला एक्चुअली हम लगाते ही नहीं है। तो बस देखिए एक स्वाइप में कितना अच्छा कलर पे ऑफ आ गया है। Then again वो शेड लेंगे जिससे हमने आउटर कॉर्नर पे किया था और वो जो डार्क प्लम शेड था उससे अपने लोअर लिड एरिया को थोड़ा सा आउटर कॉर्नर की तरफ बस ब्लेंड करेंगे थोड़ा सा, ताकि हमारा आई शेडो ब्लेंड हो जाए और एक अच्छा कलर पे ऑफ आ जाए। अब लगाएंगे आईलाइनर। तो ये कल के ब्यूटी का आईलाइनर ख़रीदे हमने, रिसेंटली ख़रीदे, और इसी से अपना आईलाइनर लगाएंगे। और इसका ब्रश इतना पतला, इतना अच्छा आईलाइनर ये लगा। उस वक्त जब मैंने आईलाइनर ये लगाया था तो ही मैंने इसकी अनबॉक्सिंग की हुई थी और ये फ़र्स्ट टाइम है जब हम ये आईलाइनर यूज़ कर रहे हैं। बहुत अच्छे से जेट ब्लैक एक स्वाइप में कलर आने का आईलाइनर है। एंड मेरी हुडेड आइज़ है ना, तो पतले ब्रश वाला आईलाइनर ज़्यादा अच्छा होता है ऐसे कंडीशन के लिए, क्योंकि फिर मोटा आईलाइनर लगता नहीं इससे और बहुत ही प्रिसाइजली जैसा भी आप चाहेंगे वैसा ये लग जाता है।
तो आई शेडो, आई लाइनर, काजल सब लगाने के बाद आई आई मेकअप का लुक कुछ ऐसा निकल के आया है और काफ़ी इजी है ये, बहुत ईजिली बिगनर फ्रेंडली है। आप भी अगर आपने कभी नहीं लगाया आई शेडो तो भी आप इस इस प्रोसेस को फॉलो करके ईजिली लगा लेंगे। और अब यहाँ पे एडिटिंग के जादू से मैंने दूसरे आई का भी मेकअप कर लिया और बताइएगा सेम टू सेम हुआ है या नहीं। एंड कस मस्कारा लगाना भूल गए थे तो ऑफ कैमरा मस्कारा भी लगा लिए, जो कि है मेबेलिन का स्काई हाई मस्कारा। तो यहाँ पे दोनों आंखें मेरी ऐसे दिख रही हैं। अब आते हैं फेस मेकअप की तरफ वापस से। तो शुगर का पैलेट है in the shade zero one और इसी से कॉन्टोर, ब्लशर और हाइलाइटर तीनों चीज़ें इसी से हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे भी स्पीड हम बढ़ा दिए ताकि ज़्यादा मोनोटोनस ना हो जाए वीडियो। बट अगर आपको एक एक स्टेप अच्छे से देखना है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, तो हम एक एक स्टेप का वीडियो अच्छे से बना करके डाल देंगे, उसमें स्पीड नहीं बढ़ाएंगे या फिर सेपरेट वीडियो भी पर पर स्टेप के लिए शॉर्ट स्पीड में डाल देंगे। तो फेस मेकअप करने के बाद मैंने थोड़ा सा अपने कॉलर बोन पे भी हाइलाइटर लगा लिया, क्योंकि मेरे ब्लाउज़ का नेक डीप था तो मैंने सोचा चलो कॉलर बोन पे भी थोड़ा हाइलाइटर लगा लेते हैं तो कि ताकि थोड़ा अच्छा लुक आ जाए। तो अब आती है मेकअप के फाइनल स्टेप की बारी, यानी कि लिपस्टिक। तो लिपस्टिक लगाने से पहले शैम्बोर का लिप लाइनर है जो हम यूज़ कर रहे हैं और शेड है ट्वेंटी टू। एंड ये बहुत ही प्यारा सा डार्क पिंक सा शेड है, बट कैमरे में थोड़ा रेडिश पिंक दिख रहा है। एंड कलर पे ऑफ आपके सामने है। मैंने कोई भी वैसलीन या वगैरह जो भी था मेरे लिप्स मैंने रिमूव कर लिया था, उसके बाद मैंने ये लिप लाइनर लगाया है। एंड कलर पे ऑफ काफ़ी अच्छा है इसका। इसी लिप लाइनर से अब लिप्स को भी फिल कर लेंगे। और शैम्बोर का जो सीरम फाउंडेशन था जिसका रिव्यू मैंने दिया था वो तो बहुत बेकार था, मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, ब्लेंड नहीं होता बिल्कुल भी। मेरी नॉर्मल स्किन स्किन कंडीशन है तो भी जब मुझे ब्लेंड नहीं हो रहा तो ऑयली स्किन वालों को तो बिल्कुल भी नहीं होगा।
बट ये लिप लाइनर शैम्बोर्ड के बहुत अच्छा है, इस पर आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। लिप लाइनर लगाने के बाद I was confuse between these two lipsticks. ये पहला तो बुलेट लिपस्टिक है nine to five primer plus matte range का, लैक्मे का, शेड है रोज़ी संडे। एंड ये दूसरा लिक्विड लिपस्टिक है फ्रॉम कलर बार, इस ये भी एक पिंक सा शेड है एंड इसका शेड है इंचैंटेड। तो I was confuse between both. फिर मैंने सोचा कि चलो ये लाइट वाला पिंक ही लगाते हैं, क्योंकि ऑलरेडी मैंने डार्क लिप लाइनर लगाया था और मेरा जो साड़ी था उससे थोड़ा सा यही मैच कर रहा था। And guys please don't mind my voice, मुझे बहुत ज़्यादा सर्दी हो गई है, मतलब अप्रैल का महीना चल रहा है और इतनी गंदी वाली सर्दी हुई है that I can't even tell you people. गला बैठ गया है पूरी तरह से। लिपस्टिक लगाने के बाद मैंने थोड़ा सा हाइलाइटर फिर से अपने क्यूपिड्स बो पे डस्ट किया था। तो ये है मेरा फाइनल लुक। यहाँ पे हम महाराष्ट्र नथ और वो चांद वाली बिंदी भी पहने हैं। मार्केट में बहुत खोजे बट मिली नहीं, मिली बट बड़ी बड़ी सी बिंदी थी जो मेरे छोटे से फेस पर उतना अच्छा लग नहीं रहा था। तो ये लिप लाइनर से ही ये बिंदी बनाने की कोशिश की है। अगर किसी महाराष्ट्रियन ऑडियंस तक पहुँचती है तो बताइएगा ज़रूर कि लुक कैसा लगा और क्या मिस्टेक हुई है। वैसे तो हम बिहारी हैं बट ये महाराष्ट्रियन लुक आज आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। एंड I know कि गला खाली लग रहा है बट मेरे पास गले में पहनने के लिए कुछ भी नहीं है। मैंने इस वीडियो के बाद लग रहा है कि कहीं इन्वेस्ट कर लेना चाहिए किसी नेकलेस में। तो गाइज़ अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो like, subscribe, share and comment करना मत भूलिएगा। और रील्स एंड अदर स्टफ्स के लिए मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करिएगा। इंस्टाग्राम की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो अब करते हैं इस वीडियो का एंड। बहुत मिलेंगे बहुत जल्दी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, take care, love you all and very very happy Gudi Padwa to all of you.